सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल की एक बिल्कुल ही नई वीडियो में, जहां पर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Yudhra movie के बारे में। ये Yudhra movie Bollywood की लेटेस्ट Movie है जो कि रिलीज हुई थी 20 सितंबर को। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानते हैं Yudhra movie की स्टोरी को। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप किसी ने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकॉन को भी ऑल पर सेट कर लें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। सो Yudhra movie की स्टार्टिंग होती है मुंबई शहर की एक पुलिस फैसिलिटी से, जहां पर इस टाइम पर एक पुलिस पार्टी चल रही होती है। इस पार्टी के अंदर हम सबसे पहले कुछ पुलिस ऑफिसर से मिलते हैं, जिनमें सबसे पहले होते हैं गिरीश दीक्षित, उनकी वाइफ प्रेरणा दीक्षित और उनके दो दोस्त जिनका नाम होता है कार्तिक राठौर और रहमान सिद्दीकी। यहाँ पर हमें पता लगता है कि गिरीश, कार्तिक और रहमान तीनों बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। ये तीनों ही पुलिस के काफ़ी हाई रैंक ऑफिसर्स होते हैं। यहाँ पर हमें पता लगता है कि जो गिरीश दीक्षित हैं उन्होंने पूरे मुंबई से क्राइम को ख़त्म कर दिया है और मुंबई के अंदर एक बहुत ही बड़ा ड्रग डीलर था जिसका नाम था सिकंदर। वो पूरे मुंबई शहर में ड्रग की सप्लाई करता था, लेकिन ऑफिसर गिरीश के डर की वजह से उसने भी मुंबई छोड़ दिया है और वो इंडिया से बाहर भाग गया है, जिसका मतलब गिरीश दीक्षित एक बहुत ही काबिल ऑफिसर है। यहाँ पर हम ये जानते हैं कि गिरीश की वाइफ प्रेरणा प्रेग्नेंट भी होती है, इसलिए कुछ टाइम बाद ही गिरीश और उसकी वाइफ प्रेरणा पार्टी को एंजॉय करके वहाँ से निकल जाते हैं। जिसके बाद गिरीश अपनी कार को ड्राइव करके रास्ते से जा रहा होता है, लेकिन रास्ते में जब वो जा रहे होते हैं तभी हम ये देखते हैं कि एक बड़ा सा ट्रक आकर उनकी कार को ठोक देता है। उस एक्सीडेंट की वजह से उन दोनों की मौत हो जाती है और इसीलिए जब उन दोनों को इन टाइम पर हॉस्पिटल ले जाया जाता है तब एज ऑफ कोर्स गिरीश और उसकी वाइफ तो मर चुके होते हैं, लेकिन डॉक्टर्स किसी तरह से गिरीश के बच्चे को बचा लेते हैं। डॉक्टर्स गिरीश के दोस्त कार्तिक और रहमान को ये बताते हैं कि इस एक्सीडेंट की वजह से बच्चे के सर पर ट्रॉमा हुआ है, इसलिए हो सकता है कि जब ये बड़ा होगा तब इसका जो बिहेवियर है वो बाकी बच्चों से थोड़ा सा अलग हो सकता है। अब इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि गिरीश का जो दोस्त होता है यानी कि कार्तिक, वो गिरीश के बेटे को एडॉप्ट कर लेता है, वो उसका फादर बन जाता है, इसलिए वो उसका नाम रखता है Yudhra. इसके बाद कुछ साल बीत जाते हैं और Yudhra थोड़ा सा बड़ा होता है। जब वो स्कूल जाना स्टार्ट करता है तब हमें पता लगता है कि Yudhra बाकी बच्चों से काफ़ी अलग है, क्योंकि उसे बहुत जल्दी गुस्सा आता है और उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। हालांकि इसके साथ ही हम ये भी देखते हैं कि कार्तिक और उसका दोस्त रहमान दोनों आसपास रहते हैं। रहमान की एक बेटी होती है जिसका नाम होता है निखत, और इसीलिए Yudhra और निखत काफ़ी अच्छे दोस्त बन जाते हैं और वो दोनों एक ही स्कूल में सेम क्लास में भी पढ़ते हैं। अब एक दिन स्कूल में Yudhra ये देखता है कि उसकी क्लास के कुछ बच्चे एक छोटी सी छिपकली को परेशान कर रहे होते हैं, इसलिए Yudhra उन लोगों को मार के भगा देता है और उस छिपकली को पकड़ के अपने लंच बॉक्स में डाल लेता है ताकि वो उस छिपकली को सेफ रख सके।
लेकिन जब Yudhra क्लास के बाहर होता है तब उसी टाइम पर उसकी क्लास के वो बच्चे वहां पर आते हैं और वो उसके टिफिन से छिपकली को निकालकर उसे मार देते हैं। जैसे ही ये बात Yudhra को पता लगती है वैसे ही वो अपनी क्लास के उन लड़कों को बहुत बुरी तरह से मारता है और एक की तो बुरी तरह से गर्दन भी दबा देता है। Yudhra के इस बिहेवियर को देखते हुए उसके अडॉप्टेड फादर यानी कि कार्तिक राठौर को बुलाया जाता है। Yudhra को स्कूल से रेस्टिगेट करने की बात की जाती है, लेकिन कार्तिक राठौर स्कूल के प्रिंसिपल को ये समझाता है कि Yudhra असल में बिना माँ बाप का बच्चा है और वो एक्चुअल में उसके दोस्त गिरीश का बेटा है, लेकिन उसके दोस्त गिरीश और उसकी वाइफ के मरने के बाद उसने ही उसे संभाला है और Yudhra को अपने बेटे की तरह पाला है। हालांकि प्रिंसिपल इन सारी बातों को सुनकर भी मानती नहीं है, वो Yudhra को स्कूल से रेस्टिगेट कर देती है। यहीं पर हम ये देखते हैं कि Yudhra प्रिंसिपल ऑफिस के बाहर ही खड़ा होता है और वो कार्तिक राठौर की सारी बातें सुन लेता है। उसे ये पता लग जाता है कि कार्तिक राठौर उसका फादर नहीं है, बल्कि उसका असली फादर गिरीश था जो कि मर चुका है। अब इन सब के बाद ही कार्तिक राठौर Yudhra को दूसरे स्कूल में डाल देता है, जिसके बाद वहीं से Yudhra अपनी स्टडी को पूरा करता है। फिर वो यंग हो जाता है। अब कुछ साल बाद जब वो यंग होता है तब हम ये देखते हैं कि जवान होते होते Yudhra का गुस्सा और ज़्यादा बढ़ चुका है, इसीलिए उसे सारी अग्रेसिव चीज़ें करना बहुत पसंद है, जैसे कि वो मार पिटाई करता है और बाइक राइड्स करता है। अक्सर वो रात को रोड्स पर बहुत ही तेज़ी से रश ड्राइविंग करता है, जिस वजह से अक्सर उसे पुलिस भी पकड़ती है। इसी तरह से एक बार जब पुलिस उसे बहुत तेज़ बाइक चलाने के लिए पकड़ती है तब Yudhra को पुलिस स्टेशन में बंद कर दिया जाता है और फिर इसके लिए कार्तिक राठौर और उसके दोस्त रहमान सिद्दीकी को उसे छुड़ाने के लिए आना पड़ता है। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जो रहमान सिद्दीकी है यानी कि निखत का फादर, वो अभी भी पुलिस ऑफिसर ही होता है, लेकिन जो Yudhra का फादर है यानी कि कार्तिक राठौर, वो अब पुलिस की जॉब को छोड़कर एक पॉलिटिशियन बन चुका होता है। यहाँ पर वो अपने बेटे Yudhra को छोड़ आता है और उसे घर भेज देता है, लेकिन उसके जाने के बाद ही वो अपने दोस्त रहमान से बोलता है कि मुझे Yudhra की बहुत ज़्यादा चिंता होती है और आखिर मुझे ये समझ नहीं आता कि इसे इतना ज़्यादा गुस्सा क्यों आता है। बट इस बात को सुनकर कार्तिक का दोस्त रहमान उसे सजेस्ट करता है कि उसे Yudhra को आर्मी के अंदर भेज देना चाहिए, क्योंकि उसके हिसाब से वो आर्मी के अंदर काफ़ी फिट बैठेगा। इसके लिए रहमान सिद्दीकी अपने दोस्त कार्तिक से कहता है कि वो Yudhra को पुणे भेज दे, क्योंकि पुणे के अंदर नेशनल कैडेट ट्रेनिंग एकेडमी है एंड वहाँ पर वो ट्रेनिंग करके आर्मी ऑफिसर बन सकता है। इसके साथ ही उसकी बेटी निखत भी इस टाइम पर पुणे में ही है और वो वहाँ पर अपनी डॉक्टरी की पढ़ाई कर रही है, इसलिए हो सकता है कि जब Yudhra पुणे जाए तो वो वहाँ पर निखत के साथ भी काफ़ी खुश रहे। अब रहमान की बात को सुनकर कार्तिक Yudhra को पुणे भेज देता है, जिसके बाद Yudhra ट्रेनिंग एकेडमी में आता है और वहाँ पर आर्मी की ट्रेनिंग लेने लगता है। इसके साथ ही यहीं पर वो निखत से भी मिलता है और वो दोनों यहाँ पर एक दूसरे को डेट करने लगते हैं। निखत को भी Yudhra से प्यार हो जाता है।
अब इसके बाद ही एक दिन Yudhra की एकेडमी के अंदर एक डांस इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाता है। उसके लिए Yudhra अपनी एकेडमी के अंदर निखत को बुलाता है और उसके साथ डांस की प्रैक्टिस करने लगता है। फिर उसी टाइम पर वो ये देखता है कि उसकी एकेडमी के बाहर कुछ गुंडे उसके एक दोस्त को मारने लगते हैं और इसीलिए जैसे ही Yudhra देखता है वैसे ही वो अपने दोस्त को बचाने जाता है और इसीलिए उसकी भी उन गुंडों से लड़ाई हो जाती है। लेकिन फिर उसी टाइम पर Yudhra को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, इसलिए वो उन सारे गुंडों को बहुत बुरी तरह से मारता है। अब ये देखकर मिलिट्री एकेडमी के अंदर Yudhra का कोर्ट मार्शल कर दिया जाता है, क्योंकि उससे ये बोला जाता है कि आर्मी के अंदर इतने ज़्यादा गुस्से की कोई जगह नहीं है। और Yudhra ने एक जिम्मेदार कैडेट होने के बावजूद भी कुछ सिविलियंस को इतनी बुरी तरह से मारा है कि उस मार की वजह से उन सबकी जान भी जा सकती थी। और हाँ और हाँ कोर्ट मार्शल करने के साथ ही Yudhra को नौ महीने के लिए जेल भी भेज दिया जाता है। जब Yudhra जेल के अंदर जा रहा होता है तब उससे मिलने के लिए उसका फादर कार्तिक राठौर और उसका दोस्त रहमान सिद्दीकी आता है। और यहाँ पर उसका फादर यानी कि कार्तिक उसे ये समझाता है कि वो ऐसा ना करे और जब वो जेल से बाहर आए तब वो सुधर जाए। बट यहाँ पर भी Yudhra अपने फादर की बात नहीं मानता है। वो अपने फादर से कहता है कि उसे उन्हें समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो यहाँ से सिंपली जाए और अपने पॉलिटिक्स पर ध्यान दे। इसीलिए इस बात को सुनकर उसका फादर कार्तिक वहाँ से चला जाता है, लेकिन उसके फादर कार्तिक का दोस्त रहमान वहाँ से जाता नहीं है। वो Yudhra को समझाते हुए कहता है कि वो जानता है कि Yudhra को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन Yudhra को अपने इसी गुस्से को डायरेक्शन देना होगा। हालांकि इसके साथ ही वो Yudhra को ये भी बताता है कि असल में उसके फादर गिरीश और मदर प्रेरणा थे, जो कि उसके पैदा होने से पहले एक एक्सीडेंट के अंदर मारे गए थे। यहाँ पर रहमान सिद्दीकी Yudhra को ये बताता है कि असल में उसके फादर और मदर जिस एक्सीडेंट के अंदर मरे थे वो कोई एक्सीडेंट नहीं बल्कि मर्डर था। असल में आज से सालों पहले जब उसके फादर गिरीश कमीशन में थे तब उस टाइम पर मुंबई शहर के अंदर सिकंदर नाम का एक बहुत ही बड़ा ड्रग डीलर था, लेकिन उसके फादर गिरीश की वजह से सिकंदर को इंडिया छोड़कर भागना पड़ा। लेकिन इंडिया छोड़कर भागने से पहले सिकंदर ने उसके मदर फादर को एक्सीडेंट में मरवा दिया। फिर इसके बाद ही ये सब बताकर रहमान सिद्दीकी Yudhra को एक ऑफर देता है कि अगर Yudhra चाहे तो वो पुलिस के अंदर खुफिया एजेंट के तौर पर काम कर सकता है और ऐसा करके वो ना सिर्फ अपने देश भारत की हेल्प करेगा बल्कि इसके साथ ही वो अपने फादर और मदर के किलर से यानी कि सिकंदर से बदला भी ले सकता है। अब इसके आगे रहमान सिद्दीकी Yudhra को ये बताता है कि वैसे तो उसे अभी नौ महीने के लिए जेल जाना होगा, पर वो उसका काम जेल में रहकर ही कर सकता है। रहमान सिद्दीकी Yudhra को ये बताता है कि उसे जिस जेल के अंदर डाला जा रहा है वो जेल काफ़ी ज़्यादा खतरनाक जेल है और उसके अंदर बहुत ही बड़े बड़े क्रिमिनल्स को डाला जाता है। इन सब के आगे रहमान सिद्दीकी Yudhra को ये बताता है कि जिस जेल में तुम्हें डाला जा रहा है उस जेल में तुम्हें दो गैंग्स मिलेंगी और वो दोनों गैंग्स एक दूसरे की राइवल हैं। इनमें से पहली गैंग चलाता है बबूल, जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, और इसके साथ ही जो दूसरी राइवल गैंग है उसे चलाता है नायडू, और ये नायडू असल में फिरोज का आदमी है। असल में जब सिकंदर तुम्हारे फादर गिरीश के डर से इंडिया छोड़कर भागा था तब उसके ड्रग नेटवर्क के ऊपर फिरोज ने कब्जा कर लिया और फिर वही पूरे मुंबई के अंदर ड्रग को सप्लाई करने लगा।
लेकिन उसके बाद धीरे धीरे करके आज की तारीख में वो पूरे इंडिया का सबसे बड़ा ड्रग डीलर है और हम दोनों को मिलकर उसी फिरोज और उसके ड्रग कार्टल को खत्म करना है। अब ये सारी जानकारी के बाद ही Yudhra जेल जाता है, जहां जेल में आने के बाद ही बबूल और उसके गैंग के मेंबर्स Yudhra से पंगे लेते हैं, क्योंकि एज ऑफ कोर्स वो एक पुलिस ऑफिसर का बेटा होता है। लेकिन फिर इसके रिस्पॉन्स में Yudhra उन सबको बहुत मारता है। वो एक गैंग के लीडर बबूल को भी बहुत बुरी तरह से मारकर उसे अपने सामने झुका देता है। ये सारी चीज़ें दूसरी गैंग वाले और नायडू देखते हैं और इसीलिए जब नौ महीने बाद Yudhra जेल से बाहर निकलने वाला होता है, तभी नायडू Yudhra को ये ऑफर देता है कि वो अगर चाहे तो फिरोज के साथ काम कर सकता है, जिसे सुनकर Yudhra हाँ बोलता है, क्योंकि यही तो उसके प्लान का हिस्सा होता है। फिर इसके लिए नायडू Yudhra को एक एड्रेस देता है, जिसके बाद जेल से निकलते ही वो सीधा उसी एड्रेस पर जाता है और वहां जाकर फिरोज से मिलता है। अब फिरोज से मिलकर हमें ये पता लगता है कि फिरोज का जो बेटा होता है उसका नाम होता है शफीक, और ये और कोई नहीं बल्कि एक्टर Raghav Juyal होते हैं, जिन्होंने इससे पहले किल Movie के अंदर भी बहुत ही अच्छा काम किया था। यहाँ पर जब Yudhra फिरोज से मिलता है तो फिरोज उससे कहता है कि मेरे आदमी नायडू ने तुम्हारी काफ़ी तारीफ की है और इसीलिए मैं तुम्हें अपनी गैंग में शामिल कर रहा हूँ। लेकिन Yudhra उससे बोलता है कि उसे गैंग में शामिल होकर छोटे मोटे काम नहीं करने हैं, बल्कि वो बड़ा काम करना चाहता है और बड़े काम के अंदर वो सिकंदर को मारना चाहता है। अब सिकंदर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो चुका था और वो इंडिया के बाहर विदेश में रहकर भी अपने ड्रग कार्टेल को संभाल रहा था, इसलिए फिरोज भी सिकंदर से ज़्यादा पंगे नहीं लेता था। लेकिन जब फिरोज Yudhra की बात सुनता है तो वो Yudhra से कहता है कि अगर वो सिकंदर को मार सकता है तो वो मार दे। और फिर फिरोज के कहे अनुसार Yudhra सीधे विदेश में जाता है और सिकंदर को ढूंढकर उसे जान से मार देता है। यह देखकर फिरोज Yudhra से बहुत ज़्यादा खुश होता है, इसीलिए वो उस पर बहुत ज़्यादा भरोसा करता है और उसे अपने ड्रग के मेन धंधे के बारे में सब कुछ बताने लगता है। लेकिन Yudhra को फिरोज के ड्रग के धंधे के बारे में जो कुछ भी पता लगता है वो उन सारी बातों को रहमान सिद्दीकी को बताने लगता है और अपने मिशन को काफ़ी बढ़िया से पूरा करता है। इसके बाद ही फिरोज Yudhra से बोलता है कि वो चाइना से एक बहुत ही बड़ा ड्रग का सप्लाई लेने वाला है, जो कि पूरे पाँच हज़ार किलो का होगा। लेकिन फिरोज ये चाहता है कि इसके लिए Yudhra चाइना जाए और वहां से इस पाँच हज़ार किलो ड्रग्स को शिप में डालकर इंडिया लेकर आए, क्योंकि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम है, इसलिए फिरोज Yudhra को भेजना चाहता है। Yudhra ये सारी बातें भी रहमान सिद्दीकी को बताता है और फिर प्लान के हिसाब से वो चाइना जाता है। वहां जाकर सारे ड्रग्स को शिप में डलवा के वहां से पानी के जरिए इंडिया ला रहा होता है। अब Yudhra जब ड्रग्स को शिप में डालकर इंडिया के पास ला रहा होता है, तब उस टाइम पर वो जैसे ही श्रीलंका के पास पहुंचता है, वैसे ही वो ये देखता है कि उनकी शिप के ऊपर इंडियन पुलिस के कुछ ऑफिसर्स चढ़ जाते हैं और वो सारे चाइनीज गैंग के लोगों को मारने लगते हैं। इसी टाइम पर वो सारे ड्रग के कंटेनर्स को भी खोलते हैं और उस ड्रग को हथियाने की कोशिश करते हैं। बट इंडियन पुलिस ये देखती है कि ड्रग के कंटेनर्स खाली हैं, यानी कि उनके अंदर ड्रग्स ही नहीं है।
हालांकि उसी टाइम पर Yudhra भी वहां पर आता है और वो भी ये नोटिस करता है कि असल में ड्रग के सारे कंटेनर्स खाली हैं, लेकिन पुलिस Yudhra को देखकर उसे भी गोली मार देती है, जिस वजह से वो भी पानी में गिर जाता है। लेकिन अब क्योंकि वो श्रीलंका के बॉर्डर्स के पास होता है, इसलिए Yudhra वहां के कुछ मछुआरों को पानी में मिलता है। वो लोग उसे पानी से बाहर निकाल लेते हैं, जिसके बाद वो लोग Yudhra का इलाज करते हैं। जब Yudhra ठीक हो जाता है तो वो इंडिया वापस आ जाता है। हालांकि Yudhra को ये समझ में नहीं आता कि आखिरकार जब वो पुलिस के लिए काम कर रहा है तो पुलिस ने उस पर फायरिंग क्यों की और वो शिप को लूटने क्यों आए। इन सब बातों को सोचकर ही Yudhra को रहमान सिद्दीकी के ऊपर शक होता है और वो ये सोचता है कि हो ना हो रहमान सिद्दीकी उसे फंसा रहा है, लेकिन उसे भी ये समझ नहीं आता कि आखिरकार रहमान सिद्दीकी ऐसा करेगा क्यों। इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि जैसे ही Yudhra इंडिया पहुंचता है वैसे ही फिरोज के आदमी Yudhra को देख लेते हैं और इसीलिए वो उसे उठाकर अपने साथ ले जाते हैं। Yudhra जैसे ही फिरोज के पास आता है वैसे ही उसे बांध देता है और उसे बहुत बुरी तरह से मारता है। वो Yudhra से कहता है कि वो बताए कि उसका माल कहाँ पर है। Yudhra फिरोज से कहता है कि उसे पता नहीं उसका ड्रग्स कहाँ है और सिर्फ यही नहीं बल्कि वो उसे ये भी बताता है कि शिप के ऊपर इंडियन पुलिस ने हमला किया था और उन्होंने उसे गोली भी मारी। और सिर्फ यही नहीं बल्कि सबसे बड़ी बात तो यह है कि शिप के जिन कंटेनर्स को वो ये समझ रहा था, बल्कि सबसे बड़ी बात तो यह है कि शिप के जिन कंटेनर्स को वो ये समझ कर ला रहा था कि उनके अंदर ड्रग्स है, उन सब में ड्रग्स था ही नहीं, बल्कि वो सारे कंटेनर्स तो खाली थे। अब ये सब सुनकर फिरोज Yudhra से कहता है कि इन सब में तू मिला हुआ है। और सिर्फ ये नहीं बल्कि इसके बाद ही वो रहमान सिद्दीकी को भी सामने लाता है, जिसे उसने बांध कर बहुत पीटा होता है। इसके बाद ही फिरोज Yudhra को एक रिकॉर्डिंग दिखाता है, जो रिकॉर्डिंग उसी होटल के सीसीटीवी कैमरास की होती है एंड उन सारे सीसीटीवी के अंदर बहुत बार दिखा होता है। ये देखकर फिरोज Yudhra से कहता है कि मैं जानता हूँ कि ये रहमान सिद्दीकी तेरे बाप का दोस्त है और सिर्फ ये नहीं बल्कि ये पुलिस में नारकोटिक्स डिपार्टमेंट के अंदर भी है, यानी कि वो डिपार्टमेंट जो कि ड्रग्स को पकड़ते हैं, इसलिए हो ना हो तो इसके साथ मिला हुआ है और तूने रहमान सिद्दीकी के साथ मिलकर ही मेरा माल गायब किया है। इसके आगे फिरोज Yudhra से कहता है कि रहमान सिद्दीकी को हमने बहुत मारा लेकिन उसने कुछ भी नहीं बोला है, लेकिन हमें इसके पास से एक लैपटॉप मिला जिसके अंदर इसने एक फाइल छुपा कर रखी है, पर उस फाइल पर पासवर्ड लगा है, सो इसीलिए तो इससे पूछ कि उसका पासवर्ड क्या है और अगर ये पासवर्ड बताता है तो मैं तुम दोनों को छोड़ दूंगा, नहीं तो मैं तुम दोनों को मार दूंगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि जो फाइल है उसने सेव कर रही है उसी के अंदर मेरे ड्रग्स के बारे में खबर छुपी है। लेकिन यहाँ पर हम ये देखते हैं कि Yudhra कहता है कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता है। और रही बात रहमान सिद्दीकी की, तो रहमान सिद्दीकी फिरोज को बहुत बुरा भला कहता है ताकि वो बातें सुनकर वो या फिर उसका बेटा उसे मार दे, और होता भी ऐसा ही है क्योंकि जब रहमान सिद्दीकी फिरोज के बारे में उल्टा सीधा बोलता है तब उसका बेटा शफीक उसे जान से मार देता है। अब इसके बाद ही फिरोज को ये पता चलता है कि रहमान सिद्दीकी की एक बेटी है जिसका नाम निखत है, लेकिन वो इस टाइम पर अपनी एडवांस स्टडीज़ के लिए पोर्टुगल गई है और इसीलिए फिरोज अपने बेटे शफीक को पोर्टुगल जाने के लिए कहता है एंड वो उससे कहता है कि वो रहमान की बेटी निखत से सारी इन्फॉर्मेशन निकलवाए और उससे पता करे कि इस फाइल का पासवर्ड क्या हो सकता है।
इसके साथ ही वो अपने कुछ आदमियों से कहता है कि वो Yudhra को जान से मार दे और फिर ये बोलकर फिरोज और उसका बेटा शफीक अपने अड्डे से बाहर निकल जाते हैं। लेकिन उनके पीछे हम ये देखते हैं कि Yudhra उसके सारे आदमियों को बीट कर देता है और खुद को छुड़ा के वहां से भाग जाता है। अब क्योंकि उसने ये सुन लिया था कि फिरोज का बेटा शफीक पोर्टुगल जा रहा है ताकि वो निखत को नुकसान पहुंचाए, सो इसीलिए वो भी सीधा पहुंच जाता है पोर्टुगल और शफीक से पहले निखत को ढूंढकर उसके पास पहुंच जाता है। लेकिन वो ये देखता है कि शफीक भी निखत को ढूंढ लेता है, जिसके बाद ही Yudhra शफीक से निखत को बचाने की कोशिश करता है। फिर उसके रिस्पॉन्स में ये फाइट होती है और उस फाइट के अंदर Yudhra शफीक और उसके सारे आदमियों को जान से मार देता है। अब इन सब के बाद ही Yudhra निखत को लेकर सीधा उसके घर जाता है और उसे सारी बात बताता है कि आखिरकार उसके फादर को किसने मारा, वो और उसके फादर किस मिशन पर काम कर रहे थे और जो लोग निखत को मारने आए थे वो कौन थे। इन सब के साथ ही Yudhra निखत से ये भी बोलता है कि जब उसके फादर रहमान सिद्दीकी उसके सामने मर रहे थे तब उन्होंने मरने से पहले भगवान का नाम लिया था और उन्होंने मुझसे ये कहा था कि जब मैं निखत से मिलूं तो मैं उसे ये बताऊं कि अब उसके फादर रहमान सिद्दीकी उसकी मदद से मिलने भगवान के पास जा रहे हैं। लेकिन Yudhra की इस बात को जैसे ही निखत सुनती है वैसे ही वो Yudhra से कहती है कि उसके फादर भगवान में बिलीव ही नहीं करते थे, सो आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है कि उन्होंने मरते टाइम भगवान का नाम लिया हो और उन्होंने ये बोला कि वो भगवान के पास जा रहे हैं। अब ये सुनकर Yudhra का दिमाग खटकता है और फिर इसीलिए वो निखत से कहता है कि हो ना हो, फाइल का पासवर्ड वही है जो उसके फादर ने मरते टाइम बोला था। अब इसके लिए Yudhra अपना लैपटॉप लेता है एंड उसके अंदर उसी पोर्टल को ओपन करता है जिस पोर्टल के अंदर निखत के फादर रहमान सिद्दीकी ने अपनी फाइल को अपलोड किया था। फिर फाइल को एक्सेस करते हुए वो उसके अंदर पासवर्ड डालता है और फिर उस फाइल को खोलने के लिए Yudhra पासवर्ड में ठीक वही बात बोलता है जो कि रहमान सिद्दीकी ने मरते टाइम बोली थी। फिर Yudhra और निखत दोनों ही ये देखते हैं कि उनका पासवर्ड काम कर जाता है एंड वो फाइल ओपन हो जाती है। फाइल ओपन होते ही हम देखते हैं कि वो असल में एक रिकॉर्डेड वीडियो होती है जो कि निखत के फादर रहमान सिद्दीकी ने रिकॉर्ड की होती है। इस वीडियो के अंदर रहमान सिद्दीकी Yudhra से कहता है कि अगर तुमने इस वीडियो को एक्सेस कर लिया है तो मुझे पता चल चुका है कि तुम इस टाइम पर निखत के साथ हो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि इसका पासवर्ड तुम निखत की हेल्प से ही खोल सकते थे। और अब इसके बाद ही वो Yudhra से कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम्हारे मन में कई सारे सवाल हैं कि आखिरकार जिस शिप के कंटेनर में तुम ड्रग्स लेकर आ रहे थे वो ड्रग्स कहाँ गया और आखिरकार इंडियन पुलिस ने तुम्हारी शिप पर हमला क्यों किया। अब असल में ये सब इसलिए हुआ क्योंकि जो रहमान सिद्दीकी है उसके एक सीनियर ऑफिसर है, लेकिन वो सीनियर ऑफिसर बहुत ज़्यादा करप्ट है और इसीलिए उसे ये पता लग गया था कि मैं तुम्हारे साथ यानी कि Yudhra के साथ एक मिशन पर हूँ एंड मैं सारे ड्रग्स को पकड़ना चाहता हूँ। लेकिन अब क्योंकि वो करप्ट है इसलिए वो ऐसा नहीं चाहती और वो बुरे लोगों के साथ मिली थी। वैसे मैंने उससे सब कुछ छुपाने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन उसे ये पता चल गया कि फिरोज का जो ड्रग्स है वो चाइना से आ रहा है और इसीलिए मैं पर्सनली चाइना आया था एंड मैंने किसी तरह से डॉकयार्ड वालों को पैसा खिलाकर सारे कंटेनर से ड्रग बाहर निकलवा लिया और मैं खुद ले आया। हालांकि उस टाइम पर मैं ये सब बताने के लिए तुम्हारे पास भी आ रहा था, लेकिन मैं जितनी भी बार तुम्हारे होटल्स के अंदर आया उतनी बार ही तुम चाइनीज़ गैंग वालों के साथ थे एंड इसीलिए मैं तुमसे ना ही मिल पाया और ना ही तुम्हें ये सब बता पाया।
इसके बाद ही रहमान सिद्दीकी Yudhra से कहता है कि असल में उसने सारे माल को विशाखापट्टनम के पोर्ट में छुपा दिया है, उसकी सारी लोकेशन इस वीडियो के अंदर है और इसीलिए वो ये चाहता है कि Yudhra उन सारे माल को डिस्ट्रॉय कर दे ताकि वो सारा ड्रग्स हमारे देश में सप्लाई ना हो पाए। अब इन सारी बातों को सुनकर Yudhra अपने फादर को फ़ोन करता है, यानी कि कार्तिक राठौर को, और वो उसे सारी बातें बताता है। वो उसे ये बताता है कि उसके दोस्त रहमान सिद्दीकी को किसने मारा, आखिरकार सारा ड्रग्स कहाँ पर है और किस तरह से फिरोज सारे ड्रग कार्टेल को ऑपरेट कर रहा है। इन बातों को सुनकर Yudhra का फादर कार्तिक राठौर उससे कहता है कि अब उसे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो एक मिनिस्टर है एंड इसीलिए वो आगे से सब कुछ संभाल लेगा। उसे बस इस टाइम पर निखत के साथ घर आ जाना चाहिए। लेकिन Yudhra ये बताता है कि वो इस टाइम पर पोर्टुगल में है, सो इसके लिए उसका फादर कार्तिक राठौर उसके लिए प्राइवेट जेट भेजता है जिसके जरिए Yudhra और निखत सीधा इंडिया आ जाते हैं। इंडिया आकर कार्तिक राठौर उन दोनों को अपने घर ले जाता है, लेकिन घर आते ही Yudhra सीधा फिरोज के पास जाता है और वो जाने से पहले अपने फादर और निखत से कहता है कि वो फिरोज से रहमान सिद्दीकी का बदला लेगा। लेकिन जैसे ही Yudhra फिरोज को मारने के लिए जाता है वैसे ही उसी टाइम पर हम ये देखते हैं कि Yudhra का सौतेला बाप यानी कि कार्तिक राठौर सीधा फिरोज को फ़ोन करता है और वो Yudhra के बारे में फिरोज को बता देता है। एंड फिर यहीं पर हमें ये पता लगता है कि कार्तिक राठौर भी असल में बहुत ज़्यादा करप्ट है। वो फ़ोन पर फिरोज से कहता है कि मैं जान चुका हूँ कि तेरा पाँच हज़ार किलो का ड्रग्स आया है और वो ये जानता है कि इस टाइम पर उसका सारा ड्रग्स कहाँ पर रखा है, इसलिए अगर फिरोज को अपना ड्रग्स चाहिए तो वो यानी कि कार्तिक राठौर फिरोज को उसका ड्रग्स दे सकता है। लेकिन डील ये है कि जब वो ड्रग्स बिकेगा तो उसका फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट कार्तिक राठौर को चाहिए। इसके साथ ही Yudhra का सौतेला बाप यानी कि कार्तिक राठौर फिरोज से ये भी बोलता है कि वो जानते हैं कि उसके बेटे Yudhra ने उसके बेटे शफीक को मार दिया है, इसलिए वो फिरोज से ये कहता है कि वो अपने बेटे के बदले में उसके बेटे यानी कि Yudhra को मार सकता है। इन सब के बाद ही कार्तिक राठौर सीधा रहमान सिद्दीकी की सीनियर ऑफिसर के पास जाता है जिसका नाम रेणुका भारद्वाज होता है और ये वही ऑफिसर होती है जिसके बारे में रहमान सिद्दीकी ने Yudhra और निखत को बताया होता है कि ये बहुत ज़्यादा करप्ट है। जब यहाँ पर कार्तिक राठौर रेणुका भारद्वाज से मिलता है तब वो उसे निखत के बारे में बताता है और वो उसे कहता है कि निखत इस टाइम उसके घर पर अकेली है, इसलिए वो जाए और निखत को मार दे। ये सुनकर रेणुका भारद्वाज निखत को मारने जाती है, लेकिन निखत किसी तरह से उससे बच जाती है और वो रेणुका को ही मार देती है। इधर दूसरी साइड हम ये देखते हैं कि Yudhra फिरोज से बदला लेने के लिए उसके अड्डे तक पहुंचता है, लेकिन वहां पहुंचकर वो ये देखता है कि उसके सारे आदमी पहले से ही तैयार होते हैं और इसीलिए वो सब एक ही बार में Yudhra पर अटैक कर देते हैं। इसीलिए Yudhra बहुत सारे लोगों को मारता तो है, लेकिन इवेंचुअली वो उनके हाथों पकड़ा जाता है। इसके बाद ही फिरोज उसे पकड़ के उल्टा टांग देता है। फिर वो Yudhra से कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम्हारे दिमाग में ये चल रहा होगा कि आखिरकार तुम्हारे यहाँ आने से पहले हम लोगों ने तुम्हारी फील्डिंग कैसे बिठा रखी थी। सो इसका जवाब यह है कि असल में तुम्हारा बाप हमसे मिला हुआ है। अब इसके आगे फिरोज Yudhra को उसके मदर फादर के मरने की स्टोरी बताता है। वो Yudhra को बताता है कि जो तुम्हारा बाप है यानी कि कार्तिक राठौर, वो काफ़ी टाइम पहले पुलिस में था, लेकिन अब वो पॉलिटिशियन बन गया है।
वो पहले भी बहुत ज़्यादा करप्ट था और अभी भी बहुत ज़्यादा करप्ट है। असल में आज से 25 साल पहले एक बहुत ही ईमानदार ऑफिसर था जिसका नाम था गिरीश दीक्षित। उसने पूरे मुंबई शहर के अंदर ड्रग वालों को भगा कर रखा था और उसी के डर से सिकंदर भी इंडिया छोड़कर भाग गया था। लेकिन उसके बाद तुम्हारा जो बाप है यानी कि कार्तिक राठौर, उसने सिकंदर से कांटेक्ट किया और उसे फ़ोन करके ये बोला कि सिकंदर गिरीश दीक्षित को मरवा दे और इसमें सिकंदर नहीं फंसेगा, इस बात की गारंटी वो लेता है। और फिर इस तरह से उसके बाप कार्तिक राठौर ने सिकंदर के साथ मिलकर गिरीश दीक्षित को मरवा दिया। अगर आप सभी ने ध्यान दिया हो तो गिरीश दीक्षित वही ऑफिसर है जो कि Yudhra का असली फादर है, यानी कि Yudhra का जो अभी का बाप है यानी कि सौतेला बाप, उसने Yudhra के असली माँ बाप को मरवाया था। हालांकि इसके साथ ही फिरोज Yudhra को ये भी बताता है कि असल में उस टाइम पर जो ट्रक चला रहा था और ट्रक से जिसने गाड़ी उड़ाई थी वो कोई और नहीं बल्कि वो खुद ही था, यानी कि फिरोज। अब जैसे ही यहाँ पर Yudhra ये सुनता है कि उसके माँ बाप को उड़ाने वाला और कोई नहीं बल्कि फिरोज था, तो उसे उस पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है। और इन सब के साथ ही अब वो ये भी जान जाता है कि असल में उसका जो बाप बना हुआ है यानी कि कार्तिक राठौर, वो बहुत ज़्यादा करप्ट इंसान है और उसने ना सिर्फ उसके माता-पिता को मरवाया है बल्कि इसके साथ ही वो आज उसे भी मरवाना चाहता है। अब ये सब सुनकर Yudhra को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और फिर इसीलिए वो अपनी रस्सी तोड़कर फिरोज पर हमला करता है और उसे बुरी तरह से मारकर नीचे आग में फेंक देता है। इससे जलकर फिरोज मर जाता है और फिर इसके बाद ही Yudhra अपने सौतेले बाप को ढूंढता है यानी कि कार्तिक राठौर को, और फिर उसे ये पता लगता है कि इस टाइम पर कार्तिक राठौर सीधा वाइजैग पोर्ट पर गया है ताकि वो सारे ड्रग्स को हथिया सके। इसलिए Yudhra सीधा वहां पर जाता है और वो वहां पहुंचकर पहले कार्तिक राठौर के गार्ड्स को मारता है और फिर वो कार्तिक राठौर को भी गला दबा के जान से मार देता है। सो फिर इस तरह से वो अपने माता-पिता के सारे कातिलों को मारकर उनसे अपना बदला ले लेता है एंड इसी के साथ ये Movie यहीं पर ख़त्म हो जाती है। सो फ्रेंड्स, ये था वीडियो Yudhra movie की कंप्लीट स्टोरी के ऊपर। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye.